Hello and welcome to Techinfo YT. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप जो है अपनी थीम को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जो डिफ़ॉल्ट हमको Material ui के साथ में मिलती है ना, उसको हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं और अपने नीड के अकॉर्डिंग उसको चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो है ऑब्जेक्ट देख लेंगे। यहाँ से आप क्या करें, डॉक्यूमेंटेशन में सर्च करें Theme Provider, इस पर आप क्लिक करें तो देखिए यहाँ से आपको ऑप्शन मिल जाएगा कैसे आप जो है थीम को चेंज कर सकते हैं। तो Theme Provider में अगर आप नोटिस करेंगे ना, देखिए यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन वेरिएबल हमको मिलते हैं। कॉन्फ़िगरेशन वेरिएबल क्या है, देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको बता देता हूँ। अगर मैं पैलेट पे क्लिक करता हूँ तो पैलेट में क्या होता है, कलर्स होते हैं। जो भी अगर आपको कलर्स चेंज करना है, जैसे कि मान लीजिए प्राइमरी में ब्लू आता है, फिर इसमें मेन आता है, डार्क आता है, तो ये सारी चीज़ें आप जो है चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आपके प्रोजेक्ट के अंदर जो है प्राइमरी कलर आपको चेंज करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली जो है एक न्यू फाइल क्रिएट कर सकते हैं थीम के नाम से और उसके अंदर जो है टोटल पैलेट को चेंज कर सकते हैं, यानी कि इसको हम ओवरराइट कर सकते हैं। अभी हम यूज़ कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पर ब्लू कलर का है। अगर थीम में मैं क्या करूँगा, चेंज कर दूंगा ना, तो जहाँ भी मैं प्राइमरी यूज़ करूँगा तो फिर वो कलर चेंज हो जाएगा। अभी मैं थोड़ी देर में आपको करके बताता हूँ तो आपको ईजिली समझ में आएगा। तो इसमें आपको समझना क्या है कि आप जो है टोटली Material ui को जो है चेंज करने वाले हैं, यानी कि जो जो Material ui हमको प्रोवाइड करता है ना, उसको हम टोटली चेंज कर रहे हैं। किसकी मदद से, Theme Provider की मदद से। तो अभी प्रैक्टिकली देखेंगे इसमें और क्या है, टाइपोग्राफी है। जैसे कि टाइपोग्राफी भी अगर आप ओपन करेंगे तो टाइपोग्राफी में हमारे पास क्या क्या आता है, जितने भी हमारे पास फॉन्ट से रिलेटेड डेटा रहेगा, जैसे कि कौन सा एच वन, एच टू या फिर उसकी फॉन्ट फैमिली, तो ये सारी चीज़ें आप जो है चेंज कर सकते हैं इस टाइपोग्राफी की मदद से। जैसे कि देखिए टाइपोग्राफी, फॉन्ट फैमिली, इसकी आप चेंज कर सकते हैं। फर्दर आप इसके अंदर कंपोनेंट्स में भी जो है चेंजेस कर सकते हैं। देखिए स्टाइल को ओवरराइड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, इसमें आप जब भी जाइए जब आपको एक परफेक्ट नॉलेज हो जाए एम यू आई की, यानी Material ui की अच्छी नॉलेज हो जाए, तभी आप इसमें चेंजेस करिए, क्योंकि इसमें आपको प्ले करना पड़ेगा, बार बार आपको वैल्यूज चेंज करके देखना पड़ेगा कि कैसे इसमें चेंजेस आपको दिख रहा है। तो उसके हिसाब से फिर आप जो है एक परफेक्ट अपने लिए थीम क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए फॉन्ट साइज़ अगर आपको चेंज करना है तो टाइपोग्राफी का आप फॉन्ट साइज़ चेंज कर सकते हैं। स्पेसिफिक आप एच वन को टारगेट कर सकते हैं, एच टू को टारगेट कर सकते हैं, बॉडी को टारगेट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। देखिए थीम डॉट टाइपोग्राफी, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि स्पेसिंग, स्पेसिंग भी मैं ओपन करके आपको बता देता हूँ, यानी कि जितने भी मार्जिन है, पैडिंग है, तो ये सारी चीज़ें भी आप चेंज कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जितने भी Material ui प्रोवाइड करता है ना, उसको आप ओवरराइट कर सकते हैं, जो कि रिकमेंडेड नहीं है स्पेसिंग में। आप चाहे तो पैलेट चेंज करिए, टाइपोग्राफी में अगर आपको फॉन्ट चेंज करना है तब करिए। ब्रेक पॉइंट्स भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए रिस्पॉन्सिवनेस में थोड़ा सा इशू आ रहा है तो फिर आप इसको चेंज कर सकते हैं। वैसे I don't think इसकी ज़रूरत है, लेकिन फिर भी अगर आप करना चाहे तो कर सकते हैं। इसके बाद में जेड इंडेक्स है, ट्रांजिशन है, कंपोनेंट्स है। कंपोनेंट्स पे क्लिक करेंगे तो देखिए सारे कंपोनेंट्स को आप टारगेट कर सकते हैं। जैसे कि आपने यहाँ पे एग्जांपल में देखा होगा, ये M U I button base के लिए है, तो यहाँ से आप उसको चेंज कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें करने के लिए, तो कस्टमाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। पहले आप एप्लीकेशन बना लीजिए, उसके बाद में भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। बेसिक जितने भी Material ui के साथ में फॉन्ट्स या फिर कलर मिलते हैं आप उनका यूज़ करिए। उसके बाद में इन दी एंड आप क्या करें, इस पर काम करें, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। वेस्ट मतलब क्या है कि हमको जो डिज़ायर रिजल्ट चाहिए उसको बनाने में हमको टाइम लगेगा, क्योंकि हमको एक एक वैल्यू यहाँ पर चेक करना पड़ेगा कैसे ये काम कर रही है। आप चाहे तो डायरेक्टली सी एस एस में भी कर सकते हैं, लेकिन कंप्लीट अगर आपको थीम चेंज करना है ना, तभी आप जो है इस थीम का यूज़ करिए। तो चलिए मैं क्या करता हूँ, पहले एक बेसिक एग्जांपल बता देता हूँ और इस पर वापस आएंगे हम। चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे थीम डॉट जे एस के नाम से। तो ये लोअर केस में मैंने लिखा है और इसके अंदर आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है एक्सपोर्ट कर देना है। एक्सपोर्ट एक वेरिएबल बनाएंगे कॉन्स्ट और इसका नाम रहेगा थीम। और यहाँ पर हमको क्या करना है, क्रिएट करना है। क्रिएट का फंक्शन आप कॉल करें, क्रिएट थीम। देखिए यहाँ पर एम यू आई में से आपको ऑप्शन मिल जाता है, M U I slash material, इस पर क्लिक करें तो यहाँ पर ऊपर इंपोर्ट भी हो जाएगा कि क्या चीज़ आप क्रिएट कर रहे हैं। उसके बाद में ये ऑब्जेक्ट बन चुका है, इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, टारगेट कर सकते हैं। क्या टारगेट करेंगे, जैसे कि देखिए हम पैलेट को टारगेट करके देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ पैलेट, पैलेट का ऑब्जेक्ट रहेगा। अब इसके अंदर हमारे पास सब ऑब्जेक्ट है, बहुत सारी चीज़ें इसमें, जैसे कि हम यहाँ पर प्राइमरी को टारगेट कर लेंगे। प्राइमरी जो कलर था ना उसको हम यहाँ पे टारगेट करेंगे। और इसके अंदर भी हमारे पास और होते हैं, मेन है, डार्क है, तो उसको टारगेट कर सकते हैं। और इसके अंदर आप कोई भी हेक्साडेसिमल कलर कोड ऐड कर सकते हैं। जैसे कि हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ हेक्स कलर कोड, और यहाँ पर देखिए H T M L colour code में से कॉपी कर लेते हैं कोई भी एक, जैसे कि ऑरेंज ठीक है, इसका हैश कोड कहाँ पर है चेक कर लेते हैं। देखिए ये रहा, कॉपी कर लेंगे इसको। चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में और यहाँ पर हैश लगा के आप इसको पेस्ट कर लें। तो यहाँ पे हमारी थीम की फाइल जो है क्रिएट हो चुकी है, लेकिन अभी ये कुछ भी काम नहीं करेंगी, क्योंकि हमको क्या करना है, हमारे एप्लीकेशन को बताना है कि आप कस्टम थीम हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो कहाँ पर करेंगे, आपको जाना है इंडेक्स डॉट जे एस की फाइल में और यहाँ पे आपको क्या करना है, थीम प्रोवाइडर का यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे थीम प्रोवाइडर, जो कि Material ui में से हमको मिलेगा, देखिए एम यू आई में से, और यहाँ पर ये ऑटो इंपोर्ट भी हो जाएगा। अगर आपके केस में नहीं होता है तो आप मैनुअली इसको इंपोर्ट करें। थीम प्रोवाइडर हमने ऐड कर दिया। अब ये ऐप जो है ना आपको इसके अंदर पास करा देना है। अभी भी ये वर्क नहीं करेगा, आपको क्या करना है, आपने जो न्यूली थीम की फाइल क्रिएट की है ना इसको पास कराना पड़ेगा। तो थीम प्रोवाइडर में हमको क्या करना पड़ता है, थीम को पास कराना पड़ता है। तो थीम में हम यहाँ पर थीम को पास करा देंगे कुछ इस तरीके से।
क्योंकि थीम हमारे फाइल का नाम है, इसीलिए हमने जो है थीम के अंदर जो है थीम को पास कराया है। सेव कर लेते हैं इसको। चलते हैं वापस विजुअल स्टूडियो कोड में। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो भी प्राइमरी कलर था ना, अब वो चेंज हो चुका है। कुछ इस तरीके से ऑरेंज कलर में यहाँ पर शो कर रहा है। जहाँ जहाँ अब हम प्राइमरी यूज़ करेंगे तो अब ये कलर शो करेगा। अगर आपको सेकेंडरी भी चेंज करना है तो भी आप चेंज कर सकते हैं। इसी तरीके से जो भी आपको कस्टम चेंजेस करना है, जैसे कि हमने देखा है ना यहाँ पर कहाँ गया, देखिए पैलेट चेंज कर सकते हैं, टाइपोग्राफी चेंज कर सकते हैं, स्पेसिंग, कंपोनेंट्स और भी ज़्यादा आप इसमें कस्टमाइज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन के डिज़ाइन के हिसाब से आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर इसको लास्ट में करें, आप स्टार्ट में ना कर दे चेंजेस, वरना फिर आपको आगे चल के दिक्कत होंगी। पहले आप जो है लेआउट बना दें, उसके बाद में अगर आपको लगता है कि यहाँ पर चेंजेस होना चाहिए तभी आप जो है थीम में इसको टारगेट करें, क्योंकि इससे क्या होगा कि फर्दर आगे आप जो भी यूज़ करेंगे ना उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। प्रोजेक्ट के अंदर मान लीजिए अब मुझे प्राइमरी कलर दूसरा चाहिए तो फिर उसमें दिक्कत हो जाएंगी, फिर वही पहले वाला अप्लाई होगा, फिर आप जो है कस्टम सीएसएस की मदद से फिर उसको ओवरराइट करेंगे, तो ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। सो मेक श्योर जब ज़रूरत है तभी आप जो है थीम का यूज़ करिए और उसके अंदर के ऑब्जेक्ट को चेंज करिए। ऑब्जेक्ट बहुत सारे मिल जाते हैं, आप चाहे तो इसको कंसोल डॉट लॉग भी कर सकते हैं। जैसे कि थीम वेरिएबल में देखिए टाइपोग्राफी का बटन है, तो मैं बटन भी एक बार बता देता हूँ, ठीक है। टाइपोग्राफी भी देख लेंगे। तो थीम के अंदर आपको जाना है, पैलेट के बाद में अब क्या करेंगे हम टाइपोग्राफी को जो है टारगेट करेंगे, टाइपोग्राफी, और इसके अंदर हम क्या करेंगे बटन को टारगेट कर देंगे। तो बटन, बटन के अंदर हम क्या करेंगे इसकी जो विड्थ है ना विड्थ बढ़ा देंगे, क्योंकि ज़्यादा इसमें चेंजेस हमको देखने नहीं है। तो डायरेक्टली एक सिंपल सा एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, 300 कर देता हूँ, काफ़ी बड़ा कर देंगे हम इसको, 300 पिक्सल मैंने कर दिया। सेव कर लेते हैं, चलते हैं एप्लीकेशन पर। तो देखिए यहाँ पर बटन का साइज जो है 300 पिक्सल हो चुका है। तो इस तरीके से आप जो है अपने थीम को जो है चेंज कर सकते हैं। उसके अंदर जो है Material ui के जो भी डिज़ाइन है ना उसको आप ओवरराइट कर सकते हैं, यानी कि चेंज कर सकते हैं, और अपने प्रोजेक्ट डिज़ाइन के हिसाब से जो है कलर्स ऐड कर सकते हैं, फॉन्ट्स ऐड कर सकते हैं और उसका साइज भी चेंज कर सकते हैं। जो भी आपको स्पेसिंग भी चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा।